नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Singh Rashi वालों, शनिदेव वक्री हो रहे हैं 11 मई 2020 को। अभी तक मार्गी थे लेकिन अब वक्री हो जाएंगे। अपने पिता सूर्य के नक्षत्र उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के चौथे चरण में और अपनी ही राशि मकर राशि में वक्री होंगे सोमवार की सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से। अब शनिदेव की उल्टी चाल आप Singh Rashi वालों के जीवन में 29 सितंबर यानी 142 दिनों तक क्या प्रभाव लेकर आया है, आज हम आपके साथ यही साझा करने वाले हैं। तो Singh Rashi वालों, आपके जीवन में वक्री शनि छप्पर फाड़ खुशियां लेकर आए हैं, क्योंकि वक्री ग्रह का मतलब ही होता है उल्टा चलना, उल्टा प्रतीत होना और उन सभी चीज़ों को देंगे जो जीवन में आपको चाहिए होगा। वैसे तो Singh Rashi वालों छठे भाव में शनिदेव बैठे हुए हैं और Singh Rashi वालों के लिए भले ही शनिदेव शुभ फल नहीं देते, लेकिन, लेकिन इसलिए क्योंकि यहाँ पर आपके शत्रु विरोधी आपको चाह कर भी कष्ट नहीं पहुंचा पाएंगे। आप इस समय विजयी होंगे हर क्षेत्र में। और साथ ही कोई बीमारी थी आपको परेशान की भी थी अभी तक, तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। जीवन में तरक्की होने के योग भी बनेंगे यहाँ से, और साथ ही अगस्त और सितंबर महीने में आपका प्रमोशन भी होना तय है। शुक्रदेव भी वक्री होंगे और देवगुरु बृहस्पति भी वक्री होंगे, लेकिन शनिदेव अकेले ही आपकी पूरी लाइफ को बदल कर रख देंगे। इस समय आपका मान सम्मान बढ़ रहा है और साथ ही चूंकि भाग्य स्थान पर सूर्य रहेंगे तो पिता के लिए भी बहुत खूबसूरत वक्त रहेगा। और वैसे ही Singh Rashi वालों आपके लिए तो राजयोग बन रहा है, और वो भी 14 मई की रात से ही शनिदेव देवगुरु बृहस्पति दोनों ही वक्री हैं। सूर्य आ जाएंगे शुक्र और बुध के साथ। यहाँ पर एक तो बनेगा धन लक्ष्मी योग और दूसरा बनेगा बुधादित्य राजयोग, और फिर यहाँ पर बनेगा आपके लिए अखंड साम्राज्य योग। क्योंकि Singh Rashi वाले आप बहुत लकी रहने वाले हैं। दसवें भाव में वैसे भी सूर्य बलवान होते हैं और यहाँ पर बुध पैसा भी देता है, परिवार भी साथ देता है और धन का लाभ भी कराता है। बुद्धि भी आपकी सही डिसीजन लेगी इस समय। और साथ ही इस समय चूंकि देवगुरु बृहस्पति भी शनिदेव के साथ नीच अवस्था में ही हैं, नीच होके वक्री हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर अखंड साम्राज्य राजयोग बनने के कारण आपकी वाणी बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली रहेगी, आपकी बुद्धि बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों पर आपको पहुंचाएगी, क्योंकि इस समय आपका दिमाग सोच से भी ज़्यादा तक सोच पाएगा। और बस ये समझ लें कि ये राजयोग आपके जीवन में खुशियों का भंडार लेकर आया है।
इसके बाद फिर से 24 मई को जैसे ही बुध देव यहाँ से निकलकर राहु के साथ आएंगे मिथुन राशि में, एक बार फिर राजयोग बनाएंगे। यानी आपके लिए ये समय भले ही शनिदेव वक्री हुए हैं, आपके लिए उतने लाभ नहीं देते, पर जीवन में खुशियां दे रहे हैं। अब वक्री शनि यहाँ पर सिर्फ शनिदेव ही नहीं, राहु और बुध मिलकर आपके लिए धन, व्यापार, पैसा, बैंक बैलेंस, लगभग सब कुछ। बस ये समझ लें कि आपके लिए तिजोरी ही तिजोरी खुलने वाले हैं। तो इस समय का फ़ायदा आपको उठाना होगा, क्योंकि बैठे बिठाए कुछ नहीं मिलता। आकस्मिक धन लाभ जरूर देंगे राहु देव। इस समय किसी भी तरह की कमी नहीं छोड़ेंगे जीवन में। समय का फ़ायदा कैसे उठाइएगा ये आप जानें। लेकिन अगर आप नए कारोबार करना चाहते हैं, नया व्यापार करना चाहते हैं, तो इस समय सतर्क रहें, संभल जाएं, क्योंकि ये समय आपके लिए नए कारोबार व्यापार के लिए बेहतर नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप जॉब करते हैं तो जॉब में स्थिरता आ रही है, धन के मामलों में आप बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब एक बैग से आपको हम ये नहीं कहेंगे कि बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिनकी कुंडली में सही पोजीशन में ग्रह अभी के तरह ही बैठे हैं, तो यकीन मानिए आपको राजाओं की तरह ठाठ ही देंगे। लेकिन नहीं भी हैं तो भी धीरे धीरे जीवन में अब यहाँ से सुधार होगा। हालांकि खर्चे कोई खास नहीं बढ़ेंगे, लेकिन हाँ धन जरूर आएगा, इसलिए बड़े नुकसान तो कम से कम नहीं होंगे। आप लकी रहने वाले हैं। करेंगे क्या, रोज शाम में शनिदेव के मंत्र का जप कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अपने हाथों से पीपल के पौधे लगाइए, सार्वजनिक स्थान पर देखभाल कीजिए। शनिवार के दिन सात्विक भोजन ग्रहण कीजिएगा, लहसुन प्याज मांस मदिरा वगैरह मत खाइएगा। जीवन में बड़ों का सम्मान करें, आपसे जो छोटे हैं, आपके अंदर जो काम करते हैं उनका भी सम्मान करें, उनको रिस्पेक्ट दें। अगर कोई आपके लिए पास आता है किसी याचना की भाव से, तो उसका भी आप हेल्प करें, खाने पीने की चीज़ें दे सकते हैं। इससे भी आपको शुभ फल मिलेगा, क्योंकि कर्म फलदाता जब देते हैं तो छप्पर फाड़ कर देते हैं। आप लकी हैं, आपको मुबारक। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।